अकार की गंडाये, उनके मुवमेंट से जुड़ी जानकारी भी हमारे प्राचीन ग्रंथों में मिलती हैं। हमने ग्रहों और ग्रहों की गती को लेकर इतना सुक्ष्म गंडाय करने की वो काबिलियत हासिल की थी कि हमारे हां सेक्ड़ो वर्ष आगे के पंचांग यानि केलेंडर्स बनाए जाते थे। इसलिए मैं इसे जुड़ा एक टास्क अपनी नई पीड़ी को देना चाहता हूं, स्कूल कॉलेज के बच्चों को देना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि भारत के सास्त्रों में जो खगोली सुत्र है, उन्हें साइन्टिफिकली प्रूव करने के लिए, नए सिरे से उनके अध्यन के लिए नई पीड़ी आगे आएं। ये हमारी विरासत के लिए भी जरूरी है और विज्ञान के लिए भी जरूरी है। आज जो स्कूल के, कॉलेज के, उनिवर्सिटिज के स्टूडेंट्स है, रिसर्कर्स है, उन पर एक तरह से ये दोहरा दाईत्व है। बारत के पास विज्ञान के ग्यान का जो खजाना है, वो गुलामी के लंबे कालखन में दब गया है, छिप गया है। आजादी के इस अमरित काल में हमें इस खजाने को भी खंगालना है, उस पर रिशर्च करनी है और दुनिया को भी बताना है। दूसरा दाईत्व ये कि हमारी युवा पीड़ी को आज के आधुनिक विज्ञान, आधुनिक टेक्लालोजी को नए आयाम देने हैं। जादी समंदर की गहराईयों से लेकर आशमान की उचाई तक आसमान की उचाई से लेकर अंत्रिष की गहराई तक आपके लिए करने के लिए बहुत कुछ है। आप डीप अर्थ को भी देखिए और साथ ही डीप सी को भी एक्स्प्लोर करिए। आप नेक्स जनरेशन कंप्यूटर बनाईए और साथ ही जनेटिक एंजिनेरिंग में भी अपना सिक्का जमाईए। भारत में आपके लिए नई संभावनाओं के द्वार लगातार खुल रहे हैं। 21 सदी के इस कालखन में जो देश साइंस और टेक्नलोजी में बड़त बना ले जाएगा। वो देश सबसे आगे बढ़ जाएगा। साथियों आज बड़े बड़े एक्सपर्स कह रहे हैं। कि अगले कुछ वर्षों में भारत की स्पेस इंडिस्ट्री एक बिलियन डॉलर से बढ़ कर सिक्स्टीन बिलियन डॉलर की हो जाएगी। सरकार भी इस बात की गंबीरता को समझते हुए स्पेस सेक्टर में लगातार रिफार्म कर रही है। हमारे युवा भी कमर कसकर तयार है। आपको जानकर सुखद आश्चर होगा कि पिछले चार साल में स्पेस सेक्टर में काम करने वाले स्टार्ट अप की संख्या चार से बढ़कर करीब करीब डेड़ सो हो गई हैं। हम कल्पना कर सकते हैं। कि अनन्त आकाश में कितनी अनन्त संभावनाएं भारत का इंतजार कर रही हैं। वैसे कुछ दिन बात एक सितंबर से माई गौव हमारे चंद्रियान मिशन को लेकर बहुत बड़ा क्वीट कॉंपटिशन लॉंच करने वाला है। हमारे देश के स्टूडन्स इससे भी सुरुवात कर सकते हैं। मैं देश भर के स्टूडन्स से आगरा करूँगा कि आप सभी बड़ी संख्या में इससे जुड़े। मेरे परिवार जनों देश की भावी पीड़ी को आपका मारदर्शन बहुत आवशक है। आप जो इतने सारे important missions पर काम कर रहे हैं, वो आने वाली पीड़ी ही।